export house में किसी भी material को pack करने के लिए box का इस्तमाल किया जाता है जिसे correlated box कहते हैं तो आए जानते हैं कि box क्या होता है और इसे बनाया कैसे जाता है और इसकी quality क्या क्या होता है हाई फ्रेंड्स आप देख रहे हैं सर्मा टेक्स्टाइल ग्यान अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह का इंफॉर्मेटी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच करते हैं कि कौ्रुगटेट बॉक्स क्या होता है क्लायार बॉक्स एक परकार का दिस्पोजल कंटेशिちゃी हैं आप जिसको यूज करकेट यस कि प्राया question सब्सक्ताइब कर बनते हैं, तीन लेयर इसके एक लेयर को इंसाइड लेयर, दुसरे को मिडिल लेयर, तीसरे को आउटर लेयर कहते हैं, जो मिडिल लेयर होता है, वो फ्लूटेड होता है, यानि वेव सेप में होता है, जैसे तीन का जो छपर होते हैं, उसमें फ्लूट बना हुआ राता है, वेव सेप में होते हैं, ऐसे ही box के जो middle layer होता है, वेव सेप में होता है किसी भी box के मजबूती को बढ़ाने के लिए इसी layer को बढ़ाया जाता है जितने layer बढ़ाया जाएंगे उस box का उतना ही मजबूती होगा जितने layer बढ़ाया जाता है उसको हम ply कहते हैं जैसे 5 ply, 6 ply, 7 ply इस तरह से हम अगर किसी भी manufacturer को order देते हैं तो उसको हम ply ही बोलते हैं कि हमें इतने ply और इतने brushing strength का box चाहिए तो हम इस तरह से ply से order करते हैं, corrugated box बनाने के लिए यह देखा जाता है कौन कौन से factor ज्यान में रखा जाता है, corrugated box बनाने के लिए यह देखा जाता है कि इसमें कौन सी material और कितने material इसके अंदर pack होना है उसे के हिसाब से कितने ply का box बनेंगे या उसका क्या strength होगा वह decide किया जाता है corrugated box बनाने के लिए इन सब factor को examine किया जाता है जैसे पहला flute size, यह flute size क्या है? यानि कि जो middle layer है, जो wave safe है, जो flute बना हुआ है, उसका size को मापा जाता है यह size को कैसे मापा जाता है? एक foot के अंदर कितने flute बन रहे हैं, वो मापा जाता है generally मान लिया जाए कि एक foot के अंदर अर्थाद 12 inch के अंदर अगर 36 flute बन रहे हैं और दूसरे box को अगर हम मापते हैं और एक foot के अंदर 41 flute बन रहे हैं इसका मतलब है कि एक foot के अंदर जो 36 flute वाले से 41 flute वाला ज्यादा density और मजबूत होगा दूसरा brushing strength जाज करके फिर उस paper के quality और उसके box की quality को समझते हैं brushing strength पुराने जवाने से निकालने की परकिरिया चला आ रहा है जिसको मुलेट टेस्ट भी कहते हैं रस्टिंग strength में 90 किलो वाट को force लगाये जाता है एक square inch paper के उपर तीसरा है age crust strength क्या है किसी पेपर को vertical रखा जाता है और उसके उपर 25 किलो वजद से उस पर प्रेश के जाता है उसमें फिर देखा जाता है कि कितने उसका सेप या कितने फटा है वो सारची देखा जाता है और नोट के जाता है यह होता है एज क्रस्ट्रेंथ होता है फ्लैट क्रस्ट्रेंथ किसी बॉक्स को फ्लैट रख करके उसके उपर वेट रख करके और वो देखा जाता है कि उसके सेप में कितना बदलाव आ रहा और कितने force पे वो फट रहा है तो यह होता है flat cross strength फिर heaviness of the cardboard seat जो cardboard seat उसमें लगा हुआ है वो कितना heavy है कितना thickness है कितना gsm का है यह उसमें देख करके उस box की quality को पहचाना जा सकता है और जितना heavy paper और जितना gsm का paper लगेगा उतना ही उस box की quality ज़्यादा बेहतर होगा weight of the paper यानि कि weight of the paper यानि कि gsm उस कितने gsm का उसमें paper लग रहा है जितना heavy gsm का paper लगेगा उतना ही उसका अच्छा brushing strength होगा type of the surface treatment यानि कि उसके surface को पर कितने तरह के treatment किया गया है यानि कि जब paper की layer लगा जाता है और उसका पर glue लगा जाता है वो जो treatment किया जा रहा है वो कितने तरह के किया जा रहा है यह इस तरह के साथ तरह के आप examine करके आप box को त्यार करने में काफी मदद मिलता है इन साथ तरह के exam करके समझ करके box को बना जाता है अब हम कुछ महत्यपूर्ण elements को हम यहां चर्चा करेंगे यहां पे तीन ऐसे elements है जो बहुत ही महत्यपूर्ण है और उसको हम समझते हैं कि कौन से element को क्या कहते है पहला है single wall दूसरा है double wall तीसरा है triple wall यह single wall, double wall और triple wall क्या है जब जो wave यानि के flute वाले layer single होंगे और उसके नीचे और एक उपर kival seat चिपकाया हुआ होता है तो ऐसे ऐसे paper को single wall corrugated box paper कहते है दूसरा है double wall, double wall वाले जो paper होते हैं इन में flute वाला जो layer होता है अर्था middle layer होता है इसमें double layer होता है जैसे सबसे पहले, जैसे single wall में बनाया गया single wall में क्या होता है कि एक नीचे फिर इसके बाद flute इसके बाद उपर एक यानि कि तीन layer इस तरह से होते हैं ऐसी ही अगर double wall होगा तो दो paper को इसी तरह से चिपकाया जाएगा यानि कि सबसे पहला layer एक paper होगा, फिर flute, फिर paper, फिर flute, फिर paper इस तरह से double flute layer होगे तो इस तरह के जो paper होगे उसको हम double wall corrugated box paper कहेंगे या single wall paper से double wall paper ज़्यादा मजबूत होता है तीसरा है triple wall triple wall जैसा की नाम है वैसा इसमें तीन layer, flute layer तीन होते है और इस तरह से ये single wall और double wall दोनों से ये मजबूत होता है इस तरह के जो box होते हैं उसमें heavy material को pack करने के लिए किया जाता है अब corrugated flutes जो होते हैं जो box के बीच फ्लूट वाले layer होते हैं वो 5 तरह के होते हैं अब 5 तरह के flute layer को ये A, B, C, E और F के नाम से नामांकन किया गया है A का मतलब इसमें क्या होता है फ्लूट के अंदर 36 flute होते हैं तो इस तरह के flute वाले paper को A type flute box paper कहते हैं दूसरा होता है B, B type flute box paper तो इसमें क्या होता है कि एक foot के अंदर 49 flute होते हैं यानि ये वाला से ये B पुड़ा ज़्यादा density इसमें ज़्यादा होता है और इसकी मजबूती भी ज़्यादा होता है तीसरा है C type, C type corrugated box paper में इसमें एक foot के अंदर 41 flutes होते हैं एक foot के अंदर कितने 41 flutes होगें या सबसे ज़्यादा industry में परियोग में राय जाने वाले box का paper हैं चौथा है E, E type में इसमें एक foot के अंदर 90 flutes होते हैं इस तरह के box काफी मजबूत और काफी heavy material पैक करने के लिए परियोग में लाय जाता है पांचवा और अंतिम है E, E, E type corrugated box paper E, E type corrugated box paper में इनमें क्या होता है कि एक foot के अंदर 12 inch के अंदर 128 flute होते हैं यह सबसे अच्छा और इसमें इसकी flute के density काफी अच्छा होता है तो इस तरह से A, B, C, E, F तरह से अलग-अलग types करके box के जो elements है उसको पहचान किया जा सकता है कि कौन सा कितने अच्छे quality का box है I hope इस video से आप बहुत कुछ box के बारे में जनकारी लिये होंगे अलांकि box के एक-एक topic के उपर एक-एक video बनाया जा सकता है लेकिन यह काफी video लंबा हो जाएगा इसलिए हम केवल main event point को इसमें रखे हैं तो मिलते हैं इसे तरह से नए informative video का साथ तब तक के लिए जय हिन जय भरत अला टा में ओर रषल